दोस्तो दस्वी बेव बारवी पास जो विद्ध्यार्थी हर्याना के विबिन पॉलो टेक्निक सिक्षन संस्थानों से पॉलो टेक्निक डिप्लोमा करना चाते हैं मिन्स इंजिनिरिंग की फिल्ड में अपना डिपलोमा करना चाते हैं, इसके अलावा फार्मेसी में डिपलोमा करना चाते हैं, या बारवी पास जो विद्ध्यार्थी लेटल एंट्री में डिपलोमा करना चाते हैं, उन सभी के लिए बहुत बड़ी न्यूज है ये, दोस्त की डेट्स क्या रहेंगी उन सभी के बारे में जानते हैं पॉलो टेक्निक डिप्लोमा जो की इंजिनिरिंग की फिल्ड का ऐसा डिप्लोमा है एक बहुत ही सोटकट मैथड से आप आसानी से जॉब प्राप्त कर सकते हैं इसके अलावा विविन सरकारी जो संस्थांस हैं उनमे आप recruitment के लिए eligible हो जाएंगे वहाँ पे आप अपने form supply कर सकते हैं तो यह डिप्लोमा तीन साल और दो साल का होता है इंजिनिरिंग की various fields की मैं बात करूं streams की मैं बात करूं तो जैसे mechanical, electrical, electronics, civil, computer, instrumentation, control, medical इस प्रकार से यह डिप्लोमा होते हैं कुछ इसी प्रकार से laterl entry में यही होता है लेकिन जो laterl entry है उसकी सीटें as comparison to diploma engineering means 10th level उससे कम होती है तो आएए जानते हैं किस प्रकार key dates रहने वाली हैं उन key dates के अनुसार आप किस प्रकार अपना eligibility का criteria चेक कर सकते हैं तो यहाँ पे दोस्तो सबसे पहले मैं बात करता हूं prospectus कहां से चेक कर सकते हैं आप गूगल पे अपने mobile phone में किसी भी browser में जाएं और वहाँ पे type करें HSTES इस प्रकार से मैं आपको बता देता हूं HSTES गूगल में search करें और search करने के बाद आपके पास इस प्रकार की screen आएगी जो screen आए यहाँ पे आपको click करना है HSTES पे जैसे आप click करेंगे इस प्रकार का interface आपके सामने आएगा जो यह interface है यहाँ पे जो three lines आपको दिखाई दे रही है इन three lines पे click करें three lines पे जैसे click करेंगे तो यहाँ पे देखे about us, diploma courses, degree courses, key date, schedule, prospectus तो दोस्तों prospectus पे आपको click करना है जैसे यहाँ prospectus पे click करेंगे इसके बाद फिर से आपको थोड़ा bottom phase में आने के बाद यह देखे, diploma prospectus 23-24, 2023-24 का जो diploma prospectus है यह आ चुका है, यहाँ पे आपको diploma prospectus पे click करना है और इसको download कर लेना है, मैं आपको दिखा देता हूँ किस परकार से click करेंगे, यहाँ पे जैसे click करेंगे, तो मैंने download किया था, इसलिए बोल रहा है download again, तो मैं यहाँ से दुबारा से आपको download करके दिखा देता हूँ, यहाँ यह download start हो चुका है दोस्तों, जैसे complete download होगा, तो आपके सामने screen पे आएगा, तो मैं इसको open करने वाला हूँ, मेरे पास PDF वीवर है, PDF वीवर मैं इसको open करने वाला हूँ, यह इसका complete prospectus है, Department of Higher Education हरियाना, Diploma Prospectus 2023-24, तो बहुत जरूरी है, इसमें सभी details दी हुई है, Diploma Engineering, Diploma Pharmacy, Diploma Engineering Lateral Entry, यह हरियाना के मानिये Chief Minister, मनहोरलाल खटर जी, इनका according इन्होंने अपना message दिया है, जो कि एक भेतरिन message है, जिसको आप complete detail में पढ़ सकते हैं, जो हिंदी में पढ़ना चाहें, हिंदी में, English में पढ़ें, यहाँ पर यह मंत्री हैं इस department के, मानिये श्री मूलचन सर्मा जी, इन्होंने भी अपना message है, वो दिया हुआ है, तो यह आप complete detail में पढ़ सकते हैं, यह आप इनका संदेश पढ़ सकते हैं, अब main बात है contents की, जहाँ पर polytechnic education and overview, इसी प्रकार important information, eligibility for all diploma courses, eligibility क्या- सारी details आप आसानी से दोस्तों पढ़ सकते हैं, अब यहाँ पर key dates कहाँ पर check करें, key dates चेक करने के लिए, वापस हम website पर चलते हैं, website पर जाएं, आप click करें, दोबारा से home page को यहाँ से open कर लें, जैसे home page को आप open करेंगे, तो दोबारा से यह interface complete आपके सामने आएगा, इस interface में थोड़ा सा नीचे चलें, यहाँ पर यह देखें दोस्तों, tentative key dates of diploma courses for the session 2023-2024, यानी 2023-2024 के लिए tentative key dates हैं, तो यहाँ पर आपको click करना है, diploma course notification में जो चीज दी हुई है, तो यह भी मैंने download किया था, तो download again पर मैं कर देता हूं, और यह देखें दोस्तों, यह download आचु for the session 2023-2024, 2023-2024 के लिए admission का complete schedule है, for all seats of government, government added polytechnics and 75% seats of private institutes, 75% जो seats हैं वो private institute किये हैं, इसके लावा सभी जो government polytechnics है, government added है, उन सभी के लिए यह key dates है, description event में आप पढ़ सकते हैं, online admission brochure at hstes.org.in and www.tech.edu.hry.gov.in यहाँ पे online admission का brochure 25 मई 2023 से start हो चुका है, इसके अलावा online registration कब से होगा, यानि आप form कब से fill कर सकते हैं, तो उसके लिए website दी हुई है www.techadmissionshry.gov.in और जो application fees है वो deposit कर सकते हैं, आप online debit card, credit card, UPI, net banking से, तो यह दोस्तों कब होगी, diploma engineering के लिए 9 जून 2023 सुबह 11 बचे से open होगे, जो की 17 जुलाई 2023 तक चलेंगे, रात 11 बच के 69 मिनट तक, तो इसका मतलब बहुत lengthy process है, board से, पीछे भी बहुत से request ने डली हैं, कि आप इतनी लंबी दूरी तक इस process को start ना रखें, तो यहाँ पे 9 जून 2023 से 17 जुलाई 2023 तक यह process चलेगा, जो डिपलोमा फार्मेसी है, उनका 12 जुन 2023 से 18 जुलाई 2023 चलेगा, जो बारवी पास विद्ध्यारती हैं, डिपलोमा इंजिनिरिंग लेटरल एंट्री, जिसमें TFW और EWS कटेगरी भी include हैं, उनका यहाँ पे schedule चलेगा, 13 जुन 2023 से 24 जुलाई 2023 तक, online जो verification होगा, marks का, जो qualifying examination आपका, यानि 10 जुन 2023 से 18 जुलाई 2023, डिपलोमा इंजिनिरिंग मींज दस्वी पास के लिए, और डिपलोमा फार्मेसी के लिए 12 जुन 2023 से 19 जुलाई 2023, और डिपलोमा इंजिनिरिंग लेटरल एंटरी के लिए 13 जुन 2023 से 25 जुलाई 2023, जो result होगा, inter-c merit का, वो www.techadmissions.hry.gov.in, पे आप चेक कर सकते हैं, 27 जुलाई 2023 स्याम को 5 बजे के बाद में, डिपलोमा इंजिनिरिंग जो दस्वी पास विद्धार थी है, जो डिपलोमा फार्मेसी के लिए हैं, वो 25 जुलाई 2023 को स्याम 5 बजे के बाद चेक कर सकते हैं, इसी परकार जो डिपलोमा इंजिनिरिंग लेटरल एंटरी हैं, वो अपना चेक कर सकते हैं, यहाँ पर इंटरसी मेरिट का रिजल्ट, 27 जुलाई 2023 स्याम 5 बजे, ओनलाईन च्वाइस फिलिंग और जो रिपोर्टिंग सेडूल है, जिसमें आप च्वाइस फिल करेंगे, यह च्वाइस फिल से मीनस आप ब्रांच फिल करेंगे, स्ट्रीम्स फिल करेंगे, तो वो कब से होगा, फर्स्ट काउंसलिंग वहाँ पर होगी, आठ अगस्त दो अजर तेईस, यह भी बहुत लेंदी प्रोसेस हैं दोस्तो, आठ जुलाई दो अजर तेईस, इतनी लंबे समय के बाद यह च्वाइस फिलिंग होगी, तो आठ अगस्तो अजर तेईस से दस अगस्तो अजर तेईस तक यह च्वाइस फिल होगी, फर्स्ट काउंसलिंग के लिए, सेकिंड काउंसलिंग होगी, 18 अगस्तो अजर तेईस स 21 अगस्तो 2023 इसी प्रकार फार्मेसी के लिए होगी 7 अगस्तो 2023 से 9 अगस्तो 2023 और सेकंड काउंसलिंग होगी 16 अगस्तो 2023 से 17 अगस्तो 2023 इसके अलाबा लेटल इंट्री के लिए होगी 28 जुलाई 2023 से लेकर 1 अगस्तो 2023 और second counseling होगी 9 जुलाई 9 अगस्तो 2023 से 11 अगस्तो 2023 seat allotment यानि जब आपका कहीं पर admission हो जाएगा किसी concern institute में जो जो आप fill करेंगे choice उसके according तो result कब आएगा result जो first counseling दस्वी pass के लिए आएगा वो 11 अगस्तो 2023 स्याम पांच बजे को आएगा इसी परकार second counseling का आएगा 23 अगस्त शाम को पांच बजे जो pharmacy के विद्धारतियों उनका आएगा 10 अगस्तो 2023 स्याम पांच बजे के बाद में second counseling का result आएगा 18 अगस्तो 2023 को इसी परकार से 3 अगस्तो 2023 स्याम पांच बजे रिजल्ट आएगा बारवी पास विद्धारतियों के लिए पहली counseling का दूसरी counseling का आएगा 14 अगस्तो 2023 को शाम पांच बजे जो जहां आपका admission हो गया जो seat allotment हो गया तो physically आपको report करना है उस institute में जाना है जहां पर आपका admission हो है तो यहां पर physically reporting होगी 113 से 16 अगस तो 2023 first counseling दस्वी पास के लिए और second counseling का रहेगगा जो वेकंसी अपडेशन होगी जो भी institute के दवार्वी पास के द Give was वो आप detail में देख सकते हैं session start कब होगा means आपके class से कब start होगी 10 वी पास जो विद्यारती हैं उनके लिए 15 सितंबर 2023 को classes start हो जाएंगी जो pharmacy के हैं उनकी भी 15 सितंबर 2023 को start होगी और जो later entry यानि 12 पास हैं उनके लिए 15 सितंबर 2023 को classes start होगी final cut-off date जो सभी admissions के लिए है वो 15 सितंबर 2023 से इस परकार ये complete 15 इस बार कुछ इसमें थोड़ा सा बदला हुआ है कि complete सभी की classes एक साथ start होगी और admissions की जो cut-off date है वो 18 सितंबर 2023 से सभी की इसके लावा important कोई और instructions देखनी है या fees देखनी है जैसे general category के लिए prospectus रहेगा 1000 रुपए और इसके लावा जो reserve category है उनके लिए 700 रुपए रहेगा जिसमें आपकी जो fees है जहांपे counseling की fees होती है वो इसमें include होती है तो complete जो details है इसके लावा आप prospectus में check कर सकते हैं दोस्तों तो ये था key dates diploma polytechnic हरियाना थेंक्यू दोस्तों